Sara Ali Khan जब भी किसी मंदिर गई है तो उन्हें हमेशा ही निशाने पर ले लिया गया। लेकिन सारा ने हर तरह की आलोचना को नजरअंदाज किया, चाहे मंदिर हो या मस्जिद या मजार, वो हर जगह जाती रही है। हाल ही में Sara Ali Khan पहले अजमेर शरीफ पहुंची और बाद में महाकालेश्वर मंदिर भी गई। इसी की वजह से एक्ट्रेस को कुछ लोगों ने खरी खोटी सुना दी। Sara Ali Khan ने अब इस मुद्दे पर रिएक्ट किया है और सवाल उठाने वाले लोगों को करारा जवाब दिया है। Sara Ali Khan इन दिनों अपनी film जरा हटके जरा बचके के प्रमोशन में बिजी है। इस film के लिए आशीर्वाद लेने वो महाकालेश्वर मंदिर गई थी। सारा ने इस मंदिर में दर्शन के बाद अपनी कुछ तस्वीरें इंस्टाग्राम पर शेयर की थी और इन तस्वीरों पर यूजर्स ने बेहुदा कमेंट कर दिए और कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी। इस बारे में पूछे जाने पर सारा ने मीडिया से कहा, ईमानदारी से मैं ये कह चुकी हूँ और फिर से कहूँगी कि मैं अपने काम को बहुत सीरियसली लेती हूँ। मैं काम करती हूँ जनता के लिए, आप लोगों के लिए। अगर आप लोगों को मेरा काम अच्छा ना लगे तो मुझे बुरा लगेगा, लेकिन ये जो मेरी निजी मान्यता है, मेरी निजी है। मैं अजमेर शरीफ उतनी ही शिद्दत से जाऊंगी जितनी बंगला साहिब और जितना महाकाल, और मैं जाती रहूंगी। तो जिसको भी जो भी बोल सकते हैं वो बोल ले, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन कहीं भी जाकर सबसे ज़रूरी बात ये होती है कि आपको वहाँ की ऊर्जा अच्छी लगनी चाहिए। मैं ऊर्जा में मान्यता रखती हूँ। सारा के इस जवाब ने सबकी बोलती बंद कर दी है।